ये इतना बड़ा घोटाला हो रहा था, ताजुब है। उसमें बड़े बड़े लोगों का, नेताओं का, अल्पसंख्यक समाज के नेताओं, चूँकि उन्हीं की डीलिंग है, वही वो उन्हीं की संस्थाएँ, सारे लोग उसी में, उसमें किसी और समुदाय का लोग नहीं। तो इतना बड़ा वो होना घोटाला जो अपने आप में ताजुब है। और आपको बताना है, ये पंद्रह सौ बहत्तर संस्थानों की पहचान की गई है, जिसमें 830 बिल्कुल टोटली fake पाए गए, टोटली fake पाए। सबसे ज़्यादा जो इसका वो है मास्टर पॉइंट जो है या मास्टर सेंटर समझिए, वो है वायनाड का मुल्लापुरम क्षेत्र। smritiirani को जब इसमें हल्की सी भनक लगी तो इन्होंने तुरंत ही वो जांच दे दी। और वो जांच भी किसको दी गई है वो भी आप समझ लीजिए, ऐसी वैसी संस्था नहीं, इकोनॉमिकल उसको दी गई कि आप पूरी जांच करके अब जा करके उसको एफआईआर CBI को उन्होंने दी। एक ही बाप के 22 बच्चे और नवीं पढ़ना, मतलब कितना बड़ा फ्रॉड आप अंदाज लगा लीजिए। ताजुब ये है कि इसमें लालू नहीं बोल रहे हैं और ये बहुत बड़ा फ्रॉड किया है। और फ्रॉड इसमें किया है जो ये विपक्ष की पार्टियों के नेता हैं अल्पसंख्यक, इन्होंने किया। आम आम मुस्लिम को ये फायदा नहीं मिला है। ये एक्चुअली में यूपीए के समय का है, यूपीए के समय का। अगर विपक्ष कह रहा है तो विपक्ष को फिर कहने का कोई अधिकार नहीं कि अगर BJP के शासन में हुआ वो जांच करा रहे हैं, फिर उन्होंने जांच ऐसा नहीं कि सरकारी उसमें एनएसएसआर ने की है उन्होंने, और थर्ड पार्टी को एवल्यूनेशन किया है। थर्ड पार्टी को मतलब एक मायने रखता है कि उन्होंने क्या किया कि ना हम करें ना आप करें, एक थर्ड पार्टी करे। कौन? एनएसएसआर।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का HDV News पर। आपको बता दें कि Scholarship scam का जो मामला सामने आया था, जो अगर आपको आंकड़े बताएं तो 22,000 करोड़ रुपए का यह घोटाला बताया जा रहा है, जिसमें राउंड फिगर में 145 करोड़ रुपए का आरोप जो है लगाया गया है घोटाले से जुड़े हुए। और ऐसे में इस मामले को लेकर अब CBI बड़ा एक्शन लेती नजर आई और एफआईआर उनके द्वारा दर्ज कर लिया गया है। बता दें आपको, अल्पसंख्यक मंत्रालय को ही जब इस घोटाले की जानकारी मिली तो उन्होंने CBI को इस मामले को लेकर जांच सौंपी थी और अब CBI ने इस मामले पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है। ये घोटाला जो है यूपीए सरकार के दौरान हुआ था और अब इसे लेकर लगातार जो है एक्शंस देखने के लिए मिल रहे हैं। ऐसे में इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार अजय पत्रकार जी। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। जिस तरीके से ये घोटाला किया गया है, इतने बड़े पैमाने पर यह घोटाला हुआ है और अब इस मामले में CBI ने एफआईआर दर्ज कर ली है, क्या कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होंगे इसके?
देखिए, ऐसा है कि ये बहुत बड़े पैमाने पे घोटाला था और बहुत योजनाबद्ध तरीके से लोग लगे थे। और आपको दुखद बताना है कि ये आ, हिंदुस्तान के छह अल्पसंख्यक लोगों को दिया जाता है, पारसी, सिख, बौद्ध, ईसाई और मुस्लिम। उसमें ताजुब की बात है, पारसी कोई भी अप्लाई नहीं करता है, सिख नहीं करते हैं और बौद्ध भी बहुत कम ही कर पाते हैं और करते भी हैं तो उनको मिल नहीं पाता है।
और यही पोजीशन ईसाई समाज की है, परंतु पूरा फायदा इसमें अल्पसंख्यक में सिर्फ मुस्लिम ही उठा पाता है और पूरा पूरा उठाता है और योजनाबद्ध तरीके से उनके इतने मतलब टोटल फ़ायदा इस उसका ये फैसिलिटीज़ और कंट्रियों में नहीं है, पाकिस्तान में आसपास अगल बगल नहीं है किसी भी कंट्री, भारत में अल्पसंख्यकों को है स्पेशली। इसके अलावा कई और भी फैसिलिटीज़ है। ये इतना बड़ा घोटाला हो रहा था, ताजुब है, उसमें बड़े-बड़े लोगों का, नेताओं का, अल्पसंख्यक समाज के नेताओं, चूँकि उन्हीं की डीलिंग है, वही वो उन्हीं की संस्थाएं, सारे लोग उसी में, उसमें किसी और समुदाय का लोग नहीं। तो इतना बड़ा वो होना घोटाला जो अपने आप में एक ताजुब है। और आपको बताना है, ये 1572 संस्थानों की पहचान की गई है, जिसमें 830 बिल्कुल टोटली fake पाए गए, टोटली fake पाए। सबसे ज़्यादा जो इसका वो है मास्टर पॉइंट जो है या मास्टर सेंटर समझिए, वो है वायनाड का मुल्लापुरम क्षेत्र। मुल्लापुरम क्षेत्र ऐसा है जहाँ पे Rahul gandhi को घमंड है, जहाँ के बल पर Rahul gandhi जीतते हैं, जहाँ पे कुछ जगह उनके मतदान जो है 90% परसेंटेज से अबव नहीं, उन्होंने राहुल को बुला करके चुनाव लड़वाया। सबसे लंबा जो बड़ा घोटाला है मुल्लापुरम क्षेत्र से। मुल्लापुरम क्षेत्र की इतनी वो पोजीशन है कि वहाँ का आप समझ लीजिए छाछठ हजार छात्रवृत्तियाँ सिर्फ एक बैंक शाखा में, सिर्फ एक बैंक शाखा, मतलब छाछठ हजार आप समझ लीजिए कि हाले हरजा बड़े बड़े कॉलेजों में, बड़े बड़े यूनिवर्सिटियों में स्टूडेंट नहीं है इतने। और
तो सर, इस घोटाले का किस तरीके से जो है पर्दाफाश हुआ है, कैसे ये घोटाला संज्ञान में आया, थोड़ा इस पर भी प्रकाश डालें।
देखिए, पर्दाफाश ऐसे हुआ कि smritiirani की ये अब मानिए आप उनकी निगाह बड़ी तेज है। smritiirani का आज से नहीं, बहुत पहले से मैं आपको बता रहा हूँ, उनकी निगाह इतनी तेज है कि मैं आपको बहुत छोटा सा एग्जाम्पल बता दें। एक जगह एक कपड़े की दुकान पे एक बार smritiirani गई तो उसमें कैमरा लगा था, उस लेडी ने दूर से जान लिया, दूर से जान लिया और तुरंत फोर्स बुला करके ये smritiirani की, smritiirani को जब इसमें हल्की सी भनक लगी तो इन्होंने तुरंत ही वो जांच दे दी। और वो जांच भी किसको दी गई है वो भी आप समझ लीजिए ऐसी वैसी संस्था नहीं, इकोनॉमिकल उसको दी गई कि आप पूरी जांच करके अब जा करके उसको एफ I R C B I को उन्होंने दी, ताकि एक एक वो हो जाए। उसके पहले उन्होंने सब कंफर्म करा लिया, उतने वो चिन्हित कराए 1572, उसमें 830 fake, सब पूरी ग्राउंड पे असलियत एक एक चीज़ के बाद तब CBI को दिया गया। अब CBI के पास पक्के प्रूफ होंगे, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि ये इस तरह का इनके इन्होंने किया। अच्छा, दूसरी जो सबसे बड़ी बात है इसमें ग्रुप वाइज क्या है कि ये 830 फर्जी संस्थाओं में जो मेन जो है वो कौन कौन है, बासठ छत्तीसगढ़ की जहाँ पे कांग्रेस की सरकार है। राजस्थान की 128 में 99 पूर्णतया fake है, मतलब गहलोत साहब की 128 में से निन्यानवे, मतलब 100, मतलब निन्यानवे का मतलब 100, निन्यानवे सीटें ही कांग्रेस को मिली थी और निन्यानवे संस्थाएँ भी फेक राजस्थान में, निन्यानवे विधायक इनके और निन्यानवे वो भी फेक। दूसरी 128 में अब बची जो 28 हैं, 29, उसमें भी घपले हैं, मतलब ये तो टोटल फेक है। ये तीसरी छात्रवृत्ति की जो है वो है वो, वो कर्नाटक, कर्नाटक में चौंसठ संस्थाएँ, फिर बांग्लादेश, इसके बाद है बंगला, वो आसाम। आसाम में BJP की सरकार जरूर है, मगर आसाम में हकीकत यह है कि बांग्लादेशी रोहिंग्या वहाँ पे अच्छी तादाद में बहुत पहले से आके बस चुके हैं, अब नहीं आ पा रहे हैं बांग्लादेशी। जब से बाउंड्री हो गई वहाँ पे ऐसी गवर्नमेंट आ गई तो वो सब लोग आज भी अपने अस्तित्व बनाए हुए हैं, हालाँकि अब उनकी पहचान हो रही है। इसके अलावा आपको बता रहे हैं कि इतने बड़े घोटाले हुए कि एक मोबाइल में एक ही परिवार के 22 बच्चे नौवीं कक्षा में 22 बच्चे, ये मानते किसी के 22 बच्चे हो सकते हैं, 22 बच्चे हो, चाहे कच्ची नवा वाले भी बात मानते हैं कि, मगर एक बच्चा नौवें में होगा तो दूसरा हो सकता है ग्यारहवें में हो सकता है, बारहवें में हो सकता है, सब एक ही साल तो 22 बच्चे होते नहीं। दो बच्चे जुड़वा तो सुने गए, तीन सुने गए, चार सुने गए, पाँच सुने गए, छः सुने गए। हम लालू का ही मानते हैं, लालू के भी आठ नौ बच्चे, मगर सभी नवे में नहीं है। तेजस्वी नवा फेल जरूर है, मगर दूसरा कोई उससे ज़्यादा पढ़ा है, कोई कुछ। तो ये चीज़ ऐसे एक ही बाप के 22 बच्चे और नवे पढ़ना, मतलब कितना बड़ा फ्रॉड आप अंदाज लगा लीजिए। ताजुब ये है कि इसमें लालू नहीं बोल रहे हैं कोई भी।
विपक्ष जो है, कई सारे विपक्षी नेता जो कई सारे स्कैम्स को लेकर बयान देते हैं, इस मामले में चुप है। क्या इसके पीछे का कारण यह है क्योंकि ये यूपीए सरकार के दौरान किया गया घोटाला है?
म-, यही एक ताजुब की बात है। जब ये न्यूज़ हम लोगों के हाथ में लगी तो उसके बाद हम इसी को ढूंढते रहे कि भाई हो सकता है लोग झूठ बोल रहे हैं, smritiirani झूठ बोल रहे हैं, तो लालू जी हर एक उसमें बोल देते, कल बोल रहे थे गर्दन नरेटी पकड़ लेंगे, उधर वो नीतीश वो भी उनका लड़का भी तेजस्वी भी बोल रहा था। तो हम सोच रहे थे इतनी बड़ी बात हो गई CBI को जांच और अल्पसंख्यक समाज के लिए तो ये लोग बोलेंगे। हकीकत है विपक्ष के लीडर इसलिए नहीं बोल रहे हैं, इसमें सब ये फंसेंगे और ये बहुत बड़ा फ्रॉड किया है। और फ्रॉड इसमें किया है जो ये विपक्ष की पार्टियों के नेता हैं अल्पसंख्यक, इन्होंने किया। आम आम मुस्लिम को ये फायदा नहीं मिला है। ये बीच बीच में अल्पसंख्यक के जो लीडर है, बहुत बड़ा मामला है। और मैं आपको बता रहा हूँ, कहना नहीं चाहिए कि पाकिस्तान में इस चीज़ की चर्चा होती है कि वहाँ पे ये है कि भारत में का मुसलमान ज़्यादा अच्छा है, ईमान का ज़्यादा हज जाता है, उसको हर तरह की सुविधाएं हैं भारत में। और भारत के मुसलमानों, वहाँ के लोग ये पता लगाना है क्या ये बात सही है कि भारत में सब लोगों को फ्री में राशन मिल रहा था, पूरे साल भर मिला है, 2014।
24 जून तक मिलेगा, वो लोग पता लगा रहे हैं। वहाँ लोग भूखे मर रहे हैं, आटे के लिए मर रहे हैं। अभी एक फिल्म आई है, उसमें एक डायलॉग है, अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिले ना हिंदुस्तान बसने का तो आधे से ज़्यादा पाक खाली हो जाएगा। अब पाकिस्तान के लोग क्या कह रहे हैं, भैया हमको अपने में मिला लो, कम से कम भूखे तो नहीं रहेंगे, वजीफा मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा। मतलब ये चर्चा तब भी पता नहीं क्यों विपक्ष के लीडर इतना उल्टा सीधा बोल करके इन लोगों को बहकाना। किसी भी विपक्ष के लीडर ने अभी तक इसमें कुछ नहीं मिला बोला। और आपको इसके अलावा आपको जो सबसे बड़ी बात यह है इसमें अब एक चीज़ और आ रही है कि ये घोटाला जो है ये यूपीए के दौरान का है, यूपीए के दौरान का। और आपको बता रहे हैं उसमें जब जांच हुई तो इन्होंने निष्पक्षता से जांच कराई और जांच के पहले कोई ऐसी वैसी नहीं, बाकायदे जांच करके और सब उसको एन एस एस आर से कराई। दूसरी इन्होंने क्या किया, थर्ड पार्टी एवोल्यूशन के लिए एन एस एस आर को नियुक्त किया है। मालूम है smritiirani ने इसमें क्या किया, ऐसा नहीं कि कोई पार्टी या गवर्नमेंट लगा दे आरोप, थर्ड पार्टी एवोल्यूशन के लिए N S S, N S S R को नियुक्त किया और उसने ये दिया है। और उसने फिर ये हुआ, इन्होंने मंत्रालय से इतने उनको दिए, उन्होंने जांच की, जांच करने के बाद ये तब इन्होंने CBI को दिया, CBI ने एफआईआर रजिस्टर्ड की।
तो एक बात बताइए सर, जैसा कि आप कह भी रहे हैं कि smritiirani ने ही जांच के आदेश दिए, अल्पसंख्यक मंत्रालय उनके अंडर है और उन्होंने ही CBI को कहा कि इस मामले की जांच होनी चाहिए, लेकिन एक तरफ विपक्ष है जो इस मामले को लेकर, चाहे पहले आम आदमी पार्टी हो, संजय सिंह हो, कांग्रेस हो, ये कह रही थी कि मोदी सरकार के अंडर जो है ये स्कैम हुआ है। अगर मोदी सरकार के अंदर स्कैम हुआ होता तो मोदी कैबिनेट की ही एक मंत्री CBI जांच के आदेश आखिर क्यों देती?
ये एक्चुअली में यूपीए के समय का है, यूपीए के समय का। अगर विपक्ष कह रहा तो विपक्ष को फिर कहने का कोई अधिकार नहीं कि अगर BJP के शासन में हुआ वो जांच करा रहे हैं, फिर उन्होंने जांच ऐसा नहीं कि सरकारी उसमें एनएसएसआर ने की है उन्होंने, और थर्ड पार्टी को एवल्यूनेशन किया है। थर्ड पार्टी को मतलब एक मायने रखता है कि उन्होंने क्या किया कि ना हम करें ना आप करें, एक थर्ड पार्टी करे। कौन? एनएसएसआर जो गवर्नमेंट की वो है और जिसके ऊपर उंगली नहीं उठा सकते, उसने किया, उसने सब वो करके इनको सबको चिन्हित किया। दूसरी बात, बाकायदे सब फर्जी पाया गया, बैंकों ने उन सब ने लिखा, जैसे एक एक परिवार में सभी बच्चे नौ। दूसरी आपको बता दें इन छात्रवृत्तियों में क्या था, pre matric scholarship, post matric scholarship, merit cum means scholarship और हर साल और भी कई सुविधाएं ये अल्पसंख्यक समाज को हर तरह से मिलनी थी, रहने खाने पीने और मदरसे की, इन सब को आप समझ लीजिए। और उसका रिजल्ट ये रहा कि पूरा पूरा ये पैसा जाता जैसे माउट जैसे मान लीजिए पाँच हज़ार छात्र हैं तो पाँच हज़ार से पाँच चार हज़ार पाँच सौ को ना मिलता, पूरे पाँच हज़ार मिल जाता तब भी कुछ नहीं था। मगर आपको बताना है क्या हुआ है कश्मीर में कि पाँच हज़ार स्टूडेंट और सात हज़ार को मिला। आप समझ लीजिए कश्मीर में पाँच हज़ार की जगह सात हज़ार, मतलब कितने बड़े लेवल का ये फ्रॉड है, कितने बड़े लेवल का आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं। सिर्फ छत्तीसगढ़ पे ही लगभग थर्टी नाइन परसेंटेज का फ्रॉड हुआ, थर्टी नाइन परसेंटेज का, और अभी तक इस पर कुछ भी नहीं हो रहा है, हुआ था। अब इन्होंने जांच की, ये 21 राज्यों में हुआ है, 21 राज्यों में। दूसरी बात, जो एफआईआर हुई है, जो उन्होंने दी है एनएसएसआर ने अपनी रिपोर्ट, तो उन्होंने बताया ये आपराधिक साजिश, धोखाधड़ी, जालसाजी और फर्जी दस्तावेजों का इस्तेमाल करना, ये चीज़ें उसने एनएसएसआर ने की, तब एफआईआर हुई। इसलिए आपको बताना है, इसकी जो जांच भी है बड़ी निष्पक्षता से हुई है और ऐसी संस्था थर्ड पार्टी की, इसलिए इसमें कोई भी बड़ नहीं। अब यह विपक्ष क्या जवाब देगा, एक तारीख को वो अपनी मीटिंग कर रहा, उसके पहले विपक्ष को इस पे भी जवाब देना चाहिए।
ऐसे में आपने अजय पत्रकार जी को सुना, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है कि किस तरीके से यूपीए सरकार के दौरान का ये घोटाला है, इस वजह से विपक्षी नेता जो है इस मामले को लेकर टिप्पणी करते से भी बच रहे हैं, किसी तरीके का कोई रिएक्शन भी नहीं दे रहे हैं। लेकिन CBI ने इस मामले की जांच करते हुए एफआईआर जो है दर्ज कर ली है, जिससे बात स्पष्ट है कि आने वाले समय में कई सारे ऐसे नाम, कई सारे ऐसे बड़े कांग्रेस नेताओं के नाम भी इस मामले में सामने आएंगे जो कि बहुत चौंकाने वाले होंगे। ऐसे में क्या कुछ इसमें अपडेट रहेगी इससे तो हम आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए आपने चर्चा पूरी सुनी है, अब इस पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।